हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं RASOI VIBHAKI। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आंवले की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। आंवला कितना गुणकारी है ये तो आप सभी जानते हैं। ये विटामिन सी और आयरन से भरपूर है, हमारे सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो चलिए इस आंवले से मैं बिल्कुल नए तरीके की रेसिपी बनाने वाली हूँ, जिसे आप एक साल तक स्टोर करके खा सकते हैं और इस रेसिपी को आप रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ खा सकते हैं। इस रेसिपी के बच्चे से बड़े दीवाने हो जाएँगे। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे 500 ग्राम आंवला लिया है। इसे हमने पानी से अच्छे से धोकर ले लिया है। तो चलिए सबसे पहले इसे हम स्टीम करेंगे। तो यहाँ पे कढ़ाई में एक गिलास पानी हमने पाँच मिनट पहले डालकर छोड़ दिया था ताकि पानी में अच्छे से उबाला जाए। तो अब हम कढ़ाई के अंदर एक जाली वाला थाली रखेंगे। अब इस थाली में हम सारे आंवले को डाल देंगे, थोड़ा चारों तरफ अच्छे से फैलाकर, बिल्कुल इस तरीके से। अब इन्हें हम 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कवर करके छोड़ देंगे ताकि आंवले इसमें अच्छे से स्टीम हो जाए। तो यहाँ पे 15 मिनट हो गए हैं, तो कवर को हटा देंगे और इसी के साथ गैस को बंद कर देंगे। तो चलिए इस आंवले को मैं आपको दिखा देती हूँ कि आंवला अच्छे से पका है कि नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे आंवला बहुत अच्छे से पक गया है। जब आंवले में इस तरीके का क्रैक्स आ जाए, मतलब आंवला फट जाए, तो समझ लीजिए कि आंवला अच्छे से पक गया है। जब आंवला पक जाता है तो ये फट जाता है इस तरीके से। आप चाहे तो इस आंवला को पानी में भी बॉईल कर सकते हैं। यहाँ पे आंवले को बहुत अच्छे से पका लेना है। अब आंवले को बहुत अच्छे से ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद आंवला से सारे बीजे निकाल कर तैयार कर लें, बिल्कुल इस तरीके से, और आंवले को पीसेस में अलग कर लें। इस आंवले के रेसिपी को आप एक दिन बनाकर खा लेंगे तो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है। बिना ज़्यादा मेहनत किए ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो आंवले से सारे बीजे निकाल कर तैयार कर लिया है। तो चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म है। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे हम दो चम्मच देसी घी। यहाँ पर आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर घी में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसमें हम सारे आंवले को डाल देंगे और इस आंवले को इस घी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसमें हल्का सा ब्राउन कलर आने तक अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे आंवले को अच्छे से भून लेंगे तो इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही बढ़िया आता है। तो ये देखिए आंवले को अच्छे से भून लिया है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल चेंज हो गया है, हल्का सा ब्राउन कलर आ गया है। तो बिल्कुल इस तरीके से आंवले को भूनकर तैयार कर लें। तो चलिए आंवले को हम पैन से निकालेंगे।
तो ये देखिए, सारे आंवले को निकाल कर अलग कर लिया है। तो अब वापस से इसी पैन में हम फिर से डालेंगे एक चम्मच देसी घी और साथ ही इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच सौंफ डालेंगे। साथ ही एक छोटी चम्मच कलौंजी। इसे मंगरेला भी कहा जाता है। अब इनको इसमें अच्छे से मिक्स कर लें और इन्हें कुछ सेकंड के लिए थोड़ा सा भून लें। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे 300 ग्राम गुड़ और साथ ही इसमें डालेंगे 250 ग्राम से थोड़ा सा कम चीनी। 500 ग्राम आंवला में 500 ग्राम गुड़ या फिर चीनी या फिर मिश्री का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर मैंने यहाँ पे 300 ग्राम गुड़ और 250 ग्राम से थोड़ा सा कम चीनी लिया है, क्योंकि गुड़ की मात्रा हमने थोड़ी ज़्यादा रख लिया है। और चीनी का मैंने इस्तेमाल इसमें इसलिए किया है कि गुड़ से इसका कलर थोड़ा ज़्यादा डार्क हो जाएगा और चीनी से थोड़ा सा हल्का हो जाएगा। तो कलर सिर्फ़ चेंज करने के लिए मैंने इसमें चीनी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो 500 ग्राम आंवला में 500 ग्राम गुड़ का इस्तेमाल करें। गुड़ में ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी बनेगी। और आंवला की ये रेसिपी खास तौर पर गुड़ में ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। अब इसी के साथ इसमें हम एक कप पानी डालेंगे और एमएल से ये ढाई सौ एमएल है। अब गुड़ और पानी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लें। अब गुड़ को लगातार चलाते रहें जब तक इसमें गुड़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। उसके बाद गुड़ को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर सात मिनट के लिए पका लें। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे भुना हुआ आंवला। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है आधा चम्मच सोंठ का पाउडर, ये अदरक का पाउडर होता है। साथ ही इसमें डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें सबसे खास चीज़ डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक इसके टेस्ट को इन्हेंस करेगा। जब इसे आप खाएँगे ना तो खाते ही रह जाएँगे। ये गुड़ों के साथ साथ बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। अब सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लें और इन्हें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहें जब तक ये थोड़ी सी गाढ़ी ना हो जाए। आंवले और गुड़ को 17 से 18 मिनट के लिए इसमें बहुत अच्छे से पका लें। तो यहाँ पे आंवले की रेसिपी बनके तैयार हो गई है और आप इस गुड़ की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि ये पहले से थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। तो बिल्कुल इतना ही इन्हें पकाना है और इस रेसिपी को मैंने बिल्कुल जूसी और सिरके वाला बनाया है, जिसे आप रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ खा सकते हैं और इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। जैसा हमने इसे बनाकर उतारा था, बिल्कुल वैसा ही है। जिस तरीके से आप इसे बनाकर रखेंगे, ये बिल्कुल वैसा ही रहेगा।
और इस आंवले को आप हाथों से इस तरीके से दबाकर देखें, ये गुड़ में बहुत अच्छे से पक गया है। गुड़ में पकने के बाद ये काफ़ी स्टिकी हो जाता है। ये देखिए, ये दिखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। इस रेसिपी को हमने बिल्कुल नए तरीके से बनाया है, जो आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस रेसिपी का नाम है आंवले का कलौंजी। इसे आप साल भर स्टोर करके आराम से खा सकते हैं। सब्जी बनाने का मन ना करे तो रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ खा सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.